Okay then, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA, स्वागत है आपका इस सेशन में। So I need 5 minutes to ensure कि आप आपकी कोई मिस्टेक्स ना कर रहे हो SCMPE में। सो, मैं एक्चुअली कहीं पे बाहर आया था, सो I thought के एक वीडियो बनाना मेरा पेंडिंग था, so I just make it, the show must go on. So 5 mistakes, तो बैकग्राउंड थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है बट जज्बा नहीं। 5 mistakes to avoid in SCMPE, please ध्यान रखिए। देखो I know कि अभी आप लोग जो भी मई 23 नवंबर 23 का एग्जाम्स दे रहे हो, you are very focused on your SCMPE paper और उसमें आप मैक्सिमम स्कोर करने की कोशिश कर रहे हो, तो उस चीज में आपको ये 5 चीजें ध्यान रखनी है। सबसे पहली मिस्टेक है केस स्टडीज को लेके पब्लिक बहुत ज्यादा टेंशन में आ जाता है। मैं बोल रहा हूँ जरूरत नहीं है, अगर आप लोग का थियोरी के ऊपर अच्छा होल्ड है then in that case देखो केस स्टडी बनने वाला तो थियोरी से ही है ना, सो थियोरी को ही प्रॉपरली पुटअप कर रहा है। कुछ कुछ केस स्टडीज है जिसमें एकदम ही अलग ही वो लोग ने थियोरी दिया हुआ है, मतलब वो थियोरी कोई मॉड्यूल में है ही नहीं बट सीधा केस स्टडीज में ही आया है। सो इन सच स्पेसिफिक सिचुएशंस आप क्या कर सकते हो, वो स्पेसिफिक केस स्टडीज को अलग से कर सकते हो, बट उसके अलावा प्लीज, uh, एक्स्ट्रा कुछ टेंशन मत लो। और वो वर्ड्स आते हैं इंटरप्रेट, कैलकुलेट, मॉडिफाई, असेस, सब में घूम फिर के आपके पास जो भी नॉलेज है आपको वो प्रेजेंट करना है। एंड एक सिस्टम बना लो, ठीक है ना, 2-3 केस स्टडीज खुद से लिख लो, एक सिस्टम बना लो कि भाई फर्स्ट पैराग्राफ में आप इश्यूज के बारे में बात करोगे, सेकंड पैराग्राफ में आप थोड़ा वो जो, अ, कॉन्सेप्ट के ऊपर केस स्टडी बना है उस कॉन्सेप्ट के बारे में, थर्ड पैराग्राफ में you will relate the concept to the case जो भी है, और फोर्थ पैराग्राफ में रिकमेंडेशन। ऐसे 2-3 बार आप लोग ने खुद से केस स्टडीज लिख ली ना तो एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा, एक तरीका पता चल जाएगा कि कैसे आपको केस स्टडीज को अटेम्प्ट करना है। एंड ट्रस्ट मी, उससे बेहतर और कुछ भी नहीं हो सकता है। मैं ये जो वीडियो बना रहा हूं ना, वो मैंने मेरे जितने भी पास स्टूडेंट्स हैं जिनको अच्छे मार्क्स आए हैं, जिनको कम मार्क्स आए थे फिर अच्छे मार्क्स आए, उनसे कोलेट करके ये 5 चीजें बनाई है। So please listen to it, all of it carefully, will be very helpful. आपके एटलीस्ट 10 से 15 मार्क्स बढ़ जाएंगे, ये मेरी गारंटी है। सो I hope system समझ में आ गया। केस स्टडीज बहुत ज्यादा ध्यान वो नहीं करना है अपने को, अपने को थियरी बराबर से कर लेना है। एटलीस्ट खुद से 2-3 केस स्टडीज लिख लेनी है। और आपका जो आईसीएआई का मॉड्यूल है ना, मॉड्यूल 3 है जो केस स्टडी वाला, उसमें जितनी भी केस स्टडीज है उसको खाली एक बार गो थ्रू कर लो, ओवरव्यू ले लो। पब्लिक उसको लर्न करने का ट्राई कर रहा है, भाई मैं वो सेम केस स्टडीज 10 बार पढ़ा चुका हूं, 20 बार पढ़ा चुका हूं, मुझे भी आज की तारीख में याद नहीं रहती है। सो उसके लिए वो एफर्ट जो होने ही नहीं वाला है यूजफुल, क्यों अपने को अननेसेसरली उस पर टाइम वेस्ट करना है, उससे अच्छा वो सब देख लो, समझ लो, हाँ ये वाली चीज में ये था, ये वाली चीज में ये था, that's it. बाकी जो अपना थियरीज है उसको स्ट्रांग रखेंगे, then in that case आराम से केस स्टडीज मैनेज हो जाएगा। और वो जो वर्ड्स है असेस, वेरीफाई, कैलकुलेट, वो सब का टेंशन मत लो भाई, आपको जितना आता है पूरा उतना लिख कर आओ, एग्जाम में तो वही करना है। तो that's it. I think case studies बहुत स्मूथली फिर आपका हो जाएगा, हंसते खेलते, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसा अपना डिस्कस हुआ है, जो क्वेश्चन वन है वो हार्डकोर केस स्टडीज के ऊपर आएगा, उसको अपन सेकंड लास्ट या लास्ट अटेम्प्ट करेंगे तो टेंशन नहीं रहेगा उसका, ठीक है। सेकंड पॉइंट है प्रैक्टिकल क्वेश्चंस, प्लीज उसको इग्नोर मत करना, दे आर इक्वली इंपॉर्टेंट। अगर आप लोग ने नोट किया होगा तो मैंने वही प्रैक्टिकल क्वेश्चंस का वापस से आप लोगों को एक प्लेलिस्ट भी बना के दे दिया है, एंड आप लोगों को शायद डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, जहां पे सारे प्रैक्टिकल, सारे चैप्टर्स का प्रैक्टिकल क्वेश्चंस का एक समरी है, राइट। सो यूज that. अगर आपको खुद से करना है तो आप खुद से करो, बट प्रैक्टिकल को इग्नोर मत करो। जो थियोरी आता है ना प्रैक्टिकल के नीचे, वो आता है दस मार्क का, पर प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी तो दस मार्क का आता है, और वो जो थियोरी है वो end of the day practical question के ऊपर ही बेस्ड होता है ना दीदी। सो प्लीज उसको इग्नोर मत करना, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस बराबर से कर लो, उसके लॉजिक्स कॉन्सेप्ट को समझ लो, वो ही यूज करना है आपको आपके आगे की थियोरी लिखने के लिए। स्टूडेंट लोग उसी में थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं, and that's where they goof up. So इसके लिए प्रैक्टिकल को भी अपन, क्योंकि ऑफ लेट में देख रहा हूँ इतना ज्यादा SCMP theory, SCMP theory पे फोकस हो गया है कि कहीं ना कहीं प्रैक्टिकल को स्टूडेंट्स इग्नोर ही करना चालू कर दिया। No, don't do that mistake, please practical को भी इक्वली आप ध्यान देंगे, and that will be the best. Third point है make your own theory notes, ठीक है। कितना भी मेरा रिवीजन लेक्चर देख लो या समरी बुक मैजिक बुक से पढ़ लो, एक खुद का नोट्स कुछ बना लो जहां पे आप लोग ने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस या इंपॉर्टेंट वर्ड्स लिख लिए होंगे ना, वो बहुत काम आएगा आपके, because कैसे आपका सबकॉन्शियस माइंड उसको स्टोर कर रहा है, तो इंपॉर्टेंट वर्ड्स तो लिख ही सकते हैं अपन। बिल्डिंग ब्लॉक मॉडल के इंपॉर्टेंट वर्ड्स हो गए, जो भी क्वेश्चंस है उसके इंपॉर्टेंट वर्ड्स हो गए, वो आप लोग एक बार लिखना चालू कर दोगे ना, then in that case theory के ऊपर भी एक अच्छा होल्ड आना चालू हो जाएगा, आप स्मूथली उसको मैनेज कर पाओगे। फिर बाद में आते हैं फोर्थ पॉइंट पे, अटेम्प्ट हंड्रेड मार्क्स। प्लीज वो अभी से फोकस रखो, क्योंकि क्यों अपने को एक मार्क भी छोड़ना है, भले ही खुद का लैंग्वेज में लिख कर आओ, कुछ भी लिख कर आओ, चलेगा। अगर आप लोग ने सारे के सारे मेरे रिवीजन लेक्चर देखे होंगे ना भाई, एक भी मार्क छोड़कर तो नहीं आओगे यार, is is what my point is. तो प्लीज उतना, और आप लोग तो आजकल फिफ्टी के स्पीड पे देखते हो, मतलब वन पॉइंट फाइव की स्पीड पे देखते हो यार, तो फटाफट हो जाता है। तो प्लीज तभी का तभी साथ में नोटबुक और पेन लेके बैठो, इंपॉर्टेंट वर्ड जो खुद को लग रहे हैं वो इंपॉर्टेंट वर्ड्स लिख लो, जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट लग रहे हैं, नोट्स लग रहे हैं वो लिख लो, and I think you will be through, ठीक है। So attempt hundred marks as per जो भी अपना थियरी है, एंड एक मॉक टेस्ट लिख लो ना यार, एक मॉक टेस्ट लिख लो। I am sure आप लिख ही रहे हो, बट फिर भी वापस से अगर समझो आपने नवंबर ट्वेंटी टू या उसके पहले एग्जाम दिया है, आप क्लियर नहीं हो पाए, तो आपको लग रहा है मैंने तो दिया हुआ है, नहीं ऐसा मत सोचो, प्लीज वापस से मई ट्वेंटी थ्री, नवंबर ट्वेंटी थ्री का आपका अटेम्प्ट है, उसके लिए वापस से प्लीज एक बार नोट लिखना, and that will really really be helpful to you, ठीक है। सो एक बार नोट नहीं, टेस्ट लिखना, that will really be helpful to you. And last है focused on state case study digest. Guys अब नवंबर 22 अटेम्प्ट से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आने लगे हैं केस स्टडी डाइजेस्ट से, सो अपने को उसको भी ध्यान में रखना है एंड वो भी बराबर से करना है। मेरी कोशिश है कि मैं केस स्टडी डाइजेस्ट के ऊपर एक मस्त समराइज वीडियो बना लूं, जैसा आप लोग बोलेंगे वैसा जरूर बना दूंगा। सो थ्योरी का रिवीजन लेक्चर्स है ही, प्रैक्टिकल क्वेश्चन के भी रिवीजन लेक्चर्स है, प्लीज उसको बराबर से देख लो and things will be smoothly done. So पांच ये चीज ध्यान रखना। केस स्टडी के लिए बहुत ज्यादा चिंतित टेंशन मत लो, डू थियोरी प्रॉपरली, खुद से एटलीस्ट दो तीन केस स्टडीज तो लिखो, एटलीस्ट दो तीन केस स्टडीज तो खुद से लिखना बनता है ना। सो, पहले अपने को लिखना है क्या उसका इशू, कोई भी केस स्टडी लिखोगे उसका इशू, इशू के नीचे concept, concept connecting with issue and last में रिकमेंडेशन। ऐसे करके जब आप करते जाओगे ना, एटलीस्ट दो तीन केस स्टडी लिख लोगे ना, your confidence will be sky high, हो जाएगा अपना काम। प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करते रहो, उसको भी साथ साथ में एकदम भी इग्नोर मत कर दो। Third, make your own theory notes. देखो खुद का लिखना तो खुद का ही लिखना होता है यार, कोई कितना भी अच्छा बुक दे दे, कुछ भी दे दूं मैं आपको यार, खुद का लिखना ही आपको आपके दिमाग में सेट होते जाएगा। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट वर्ड्स लिखते जाओ खुद से, रिवीजन वीडियो सुनते सुनते लिखते जाओ ना, कहां प्रॉब्लम है। अटेम्प्ट हंड्रेड मार्क्स पहले से ही वो स्ट्रैटेजी होना ही चाहिए, बस कुछ भी हो जाए। ये बार का भी पेपर अगर आप लोग ने देखा होगा तो one of the lengthiest paper था SCMP का, बट फिर भी अगर आप लोग ने देखा होगा कुछ लोगों ने नाइनटीन नाइनटी फाइव भी अटेम्प्ट किया है। Why can't we that be that. So वो कैसे होगा जब आप खुद एक दो एज पर एग्जाम सिनेरियो, कुछ स्टूडेंट बोलते हैं सर मैंने ना थोड़ा पेपर खुद से लिखा, आधा पेपर इधर लिखा, ऐसे नहीं। एग्जाम एनवायरनमेंट, तीन घंटा घर पे बैठना है, कोई डिस्टर्बेंस नहीं, मोबाइल स्विच ऑफ, और वैसे एग्जाम लिखना है। और कोई भी इंस्टीट्यूट का पुराना पेपर उठा लो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मॉक टेस्ट उठा लो कोई प्रॉब्लम नहीं है, but write it. And case study digest को बराबर करते जाना है। ट्राई कर रहा हूं मैं इसके ऊपर एक समरी बनाने का, please give me some time, I will try to do that. और बाकी आपको कुछ चाहिए या कुछ बेनिफिट्स है तो please let me know in the comments, your friend will always help you. Hasta la vista guys, keep rocking, take care. SCMP exemption bar is bar. Thank you so much, take care.